दोस्तों, आज एक ऐसी डिवाइस की बात आप सबके साथ करने वाली हूँ जो घूमने वालों के लिए, ट्रैवलर्स के लिए, फॉरेन लैंड पे बहुत ज़्यादा जाने वालों के लिए बहुत ही काम की साबित हो सकती है। एक ऐसी डिवाइस जिसके ऊपर चर्चा तो बनती ही थी, क्या इसकी खासियत है, क्या इसकी खूबियां हैं, उसको जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखना मत भूलिएगा।
नमस्कार, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, केम छो, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं Mamta sachdeva एक बार फिर से आप सबके साथ में। और इससे पहले कि मैं कुछ और बोलूं, आपको दिखाने वाली हूं कि मेरे पास कुछ आया है और आज मैं इसके बारे में चर्चा आप सबके साथ करूंगी। उन सबके लिए वीडियो काम की होगी जो लोग थोड़ी सी ट्रैवल के बारे में नॉलेज लेना चाहते हैं। ट्रैवल जब हम करते हैं तो क्या क्या चीज़ें हमें हेल्प करती हैं एयरपोर्ट में, ट्रैवलिंग में, या जब हम बाहर किसी और कंट्री में होते हैं, और उसके रिलेटेड कोई ऐसी चीज़ जो मैं बहुत सालों से खरीदना चाहती थी लेकिन मैं सोचती रह गई क्योंकि मुझे थोड़ी सी महंगी लगती थी, तो आज उसके ऊपर पूरी जानकारी मैं दूंगी। आज मैं बात करने वाली हूँ, एक डिवाइस है Pokefi smart go Pokefi. It's basically a pocket wifi device. जैसे कि घरों में चाहे नल में पानी आए ना आए, लेकिन हमारे फोन में इंटरनेट होना बहुत ज़रूरी हो गया है। उसके कई रीज़न हैं। हम सब लोग काम पे जाते हैं, ईमेल्स आती हैं काम से, या हमारे रोस्टर्स छप के आते हैं, या कुछ लोग बाहर जब घूमने जाते हैं, जगह कौन सी पे जाना है, रास्ता कौन सा है, मैप्स लोड करने भूल जाते हैं कभी कभी होटल में, और बाहर जाके आपको गूगल मैप्स खोलना है तो वो खुलता नहीं क्योंकि इंटरनेट नहीं होता हर कंट्री में फ्री। तो इन सारी मुश्किलातों से आपको निकालने के लिए मैंने सोचा कि एक ऐसी डिवाइस ढूंढती हूँ जिसमें मैं ट्रस्ट कर सकूं या मैं जो यूज करूंगी तो मैं आपको वो गाइड करूंगी। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ ये चीज जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि अगर आप कहीं बाहर ट्रैवल कर रहे हो किसी भी कंट्री में, जैसे रोमिंग बहुत महंगी होती है हमारे फोन्स के ऊपर, तो एक डिवाइस मैंने ढूंढी है जो काफी सस्ती पड़ती है, जो मैंने लोगों से, बहुत सारे लोगों से इसकी फीडबैक ली है इतना पैसा इन्वेस्ट करने से पहले। तो मैंने ऑर्डर करी है हांगकॉन्ग से Pokefi, it's a pocket wifi. तो अगर आपके मतलब की वीडियो है या वैसे ही आप सुनना चाहते हैं नॉलेज के लिए कि बाहर जाके इसको कनेक्ट कैसे करना है, डिवाइस कैसे दिखती है, तो बने रहिए इस वीडियो के साथ में। अब बहुत सारे लोग जो टेकी नहीं हैं मेरी तरह, मैं भी नहीं थी गाइस, मैं भी सीख रही हूँ थोड़ा थोड़ा, और स्पेशली अब मैं रिसर्च करती रहती हूँ ताकि मैं बहुत सारे लोगों तक अपनी आवाज़ पहुंचा पाऊँ उस इंफॉर्मेशन के साथ में जो उनके काम आ सकती है, एज वेल एज मेरी भी नॉलेज जो है वो अच्छी होती है डे बाय डे इन सब चीज़ों के ऊपर। तो Pokefi device basically Hong Kong में बनती है। ये पॉकेट वाईफाई छोटे से एक डिवाइस है। जैसे घरों में हमारे वाईफाई अगर हमने लगवाना हो, इंटरनेट लगवाना हो, तो एक बड़ी सी डिवाइस लगा जाते हैं। तो ये बड़ी डिवाइस का बेसिकली छोटा सा वर्जन है जो आप पॉकेट में डाल के कहीं भी दुनिया में ले जा सकते हो, और ये बेसिकली आपको इंटरनेट प्रोवाइड करता है। आप दुनिया के किसी कोने में भी हो, मेजोरिटी कंट्रीज जो है कवर्ड है, उसके ऊपर भी थोड़ी डिटेल में चर्चा करेंगे। इससे पहले कि मैं ज्यादा बोलूँ, इस मशीन को फटाफट से देख लेते हैं। तो ये बॉक्स है, इसकी जो टेप है वो काफी चिपकू चिपकू सी थी, तो मैंने पहले ही खोल ली, मैं कहा आपका टाइम नहीं बर्बाद करना मुझे। तो इसके अंदर से ये पैकेट निकला था और मैंने दो डिवाइसेस ऑर्डर की हैं विद वन एक्स्ट्रा चार्जर। तो एक्स्ट्रा चार्जर जो है वो इस तरह से दिखता है। इसका पूरा नाम है स्मार्ट गो Pokefi. तो इस तरह का इसका चार्जर होता है डिवाइस को चार्ज करने के लिए। और इसके साथ में मैंने दो मशीन जो ऑर्डर की हैं, दो Pokefi ऑर्डर किए हैं। एक मैंने ऑर्डर करा है जिसके साथ एक्स्ट्रा बैटरी है, Let me show you. So ये एक्स्ट्रा बैटरी वाला है, इसमें फाइव जी बी डेटा है और इसकी कोई भी एक्सपायरी डेट नहीं है और ये नब्बे कंट्रीज में चलता है और आठ डिवाइसेस तक आप इसको कनेक्ट कर सकते हो। तो अगर आपने अपना आईपैड, लैपटॉप, दो तीन फोन कुछ भी कनेक्ट करना है, आठ डिवाइसेस। और मैंने कई लोगों से सुना है कि आठ के आठ फैमिली मेंबर्स अगर घर में रिलेटिव जो भी है वो घर में इसको भी यूज करते हैं लोग। ये एक्चुअली मैंने सुना है कि एक्चुअल इंटरनेट से कई लोगों को सस्ता लगता है कई जगह पे, मैं हर जगह की तो बात नहीं कर सकती। तो ये डिवाइस है ऐसी, और जो दूसरा बिना बैटरी वाला है बेसिकली वो ऐसा है, तो उसके ऊपर कोई एक्स्ट्रा बैटरी लिखी नहीं हुई है, उसमें भी फाइव जी बी डेटा। तो ये दो डिवाइसेस जो है मैंने ऑर्डर की हैं with one extra battery charger. तो ये जो डिवाइसेस हैं इनका क्या थोड़े से गुड पॉइंट्स है उसके ऊपर भी बात कर लेते हैं before we actually open the device. तो ये जैसे मैंने कहा इसका नाम है Pokefi पॉकेट वाईफाई। तो छोटी सी डिवाइस है, जेब में आप कहीं लेके जा सकते हो। इसको चार्ज रखना है और इसको जब ऑन करना है, इसकी जब ग्रीन लाइट ऑन हो जाती है, वेरी इजी टू यूज है, इंस्ट्रक्शंस आप पढ़ भी सकते हैं। लेकिन अगर आपको लगता है कि आ, मैं आपको चला के दिखाऊं या इसकी आ, मुझे कोई अगर ऐसी वीडियो मिलेगी जिसमें चलाने के बारे में इंफॉर्मेशन है तो मैं उसको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए जरूर डाल दूंगी। तो ये जो है छोटी सी डिवाइस है, आप इसको दुनिया के किसी कोने में भी साथ लेके जा सकते हैं। Five G B data believe me, अगर आप वीडियो कॉल्स वगैरह नहीं करते बहुत ज्यादा तो आप इसको I think बहुत लंबे टाइम तक, मैंने लोगों से सुना है कि साल साल भर उनको टॉप अप कराने की जरूरत नहीं है और इसके डेटा की कोई एक्सपायरी नहीं है। तो ऐसा नहीं है कि फाइव जी बी आपको दो महीने में खत्म करना ही करना है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और जो इनकी कंपनी ने आ, लिखा है कि तीन यू एस डी बेसिकली तीन अमेरिकन डॉलर आपके खर्च होते हैं पर जी बी, क्योंकि पंद्रह जी बी पंद्रह यू एस डी का फाइव जी बी है बेसिकली। आठ डिवाइसेस मैंने ऑलरेडी बता दिया है, पूरा America, Europe, Asia, Middle East और अफ्रीका पूरा कवर होता है। उसके अलावा भी कई कंट्रीज इनकी वेबसाइट के ऊपर लिखी हुई हैं, जिसका मैं लिंक जो है अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके लिए डाल दूंगी, तो आप उसको देख लीजिएगा। तो कि मतलब कौन कौन से स्पेसिफिक अगर आप किसी जगह जाते हैं, अगर वो ऐसा रिमोट एरिया है जहाँ पे आपको लगता है कि वाईफाई अवेलेबल नहीं होता है, तो शायद आप चेक कर सकते हैं अगर ये मशीन वहाँ काम करती है तो ये आपके लिए बहुत अच्छी चीज होगी, स्पेशली ट्रैवलर्स के लिए तो ये बहुत अच्छी चीज है। मेरे लिए तो I am sure अभी आज के बाद से कम से कम लोगों को ये कंप्लेन नहीं होगी कि आप हमारे मैसेज का जवाब नहीं दे रहे। या मेरे कई दोस्त रहते हैं फॉरेन लैंड्स के ऊपर, मैं कभी कभी वहां उतर के उनको जैसे होटल से बाहर निकली तो समझ ही नहीं आता था कि कैसे उनसे कनेक्शन में रहूं, कैसे उनको मैसेज करूं, मैं कहाँ खड़ी हूँ, कौन से बस पे चढ़ी हूँ, कहाँ पे उतरी हूँ। तो मैं ट्रेन में, बस में, ट्रैम में चलते हुए, पैदल, कहीं पे भी मैप्स लोड कर सकती हूँ, चेक कर सकती हूँ कहाँ पे हूँ, कौन से रेस्टोरेंट्स मेरे आसपास हैं। ये सारी इंफॉर्मेशन मुझे आसानी से मिल जाएगी। आज के टाइम में इंटरनेट के बगैर अगर आप बाहर कहीं किसी कंट्री में हैं तो सर्वाइव करना बहुत मुश्किल है। तो चलिए विदाउट फर्दर अडू अभी हमने अच्छी अच्छी बातें तो इसके बारे में कर ली, इसको खोल के भी देख लेते हैं। मेरे ख्याल से मुझे खोलनी चाहिए एक्स्ट्रा बैटरी वाला, तो हमें पता चल जाएगा कि इसके अंदर बेसिकली क्या है। बिना बैटरी वाला तो हमें समझ आ जाएगा कि उसके अंदर एक्स्ट्रा बैटरी नहीं है बेसिकली। तो चलिए इसको एक्स्ट्रा बैटरी वाले को खोल के देख लेते हैं।
तो चलिए इसको खोलते हैं अभी। इसमें जो कवर है ऊपर एक कवर चढ़ा हुआ है और साइड में लिखा हुआ है नो रिफंड if open. तो अगर एक बार भी आपने खोल दिया तो उसके बाद ये रिफंड नहीं हो सकता, क्योंकि उसके अंदर एक सीक्रेट कोड है जिससे वाईफाई आपके फोन में कनेक्ट होगा या जिस भी डिवाइस पे आपने कनेक्ट करना है तो वो कोड आपको डालना पड़ेगा। और हर डिवाइस का अपना सेपरेट कोड होता है, सेम कोड्स नहीं होते। अब आप कहेंगे कि क्या आपको वो कोड याद रखना पड़ेगा हर बार कनेक्ट करने के लिए? ऐसा नहीं है, आप उस कोड को डालने के बाद पासवर्ड चेंज कर सकते हैं। वो सब कैसे करना है उसके ऊपर थोड़ी सी ब्रीफ मैं आपको देती हूँ। और अगर आपने इसमें पैसे और डालने हैं तो टॉप अप करने के लिए भी इसके ऊपर जो है इनका ईमेल एड्रेस यहाँ पे लिखा हुआ है इस डिवाइस के ऊपर। जब आप ऑर्डर करेंगे तो आपको दिखेगा H double T P A Pokefi something है। तो इसको हम खोलते हैं अभी विदाउट फर्दर अडू। तो चलिए श्री गणेश करें इसका। इसकी सील है ये सिल्वर कलर की, वो मैंने तोड़नी है। Let me find something, मेरा पेन। सिल्वर कलर की एक सील लगी हुई है, उसको तोड़ना जरूरी है। तो ये इस तरह की सील थी, इसको मैंने तोड़ा है अभी इस तरह से। ये इसका कवर है, इसके ऊपर ये छोटा सा कवरेज, और ये है हमारे पास डिवाइस। इस तरह से ये डिवाइस दिखती है। कितने साइज की है इसको हाथ के ऊपर रख के देखते हैं। तो ये मेरा अगर हैंड साइज है तो ये बेसिकली पाम यहाँ तक आती है, तो बहुत ज्यादा बड़ी डिवाइस नहीं है ये। It is quite compact. ऐसे लगती है जैसे छोटा सा आजकल वॉलेट नहीं चला हुआ लड़कों के लिए जिसमें वो क्रेडिट कार्ड वगैरह, क्रेडिट कार्ड के साइज का आप इसको कह सकते हैं। बेसिकली जो हमारा एक स्टैंडर्ड क्रेडिट कार्ड होता है उससे बस थोड़ा सा बड़ा है ये। इस तरह की डिवाइस है। और इसके अंदर क्या है वो भी देख लेती हूँ। तो इसके पीछे I think एक एक्स्ट्रा बैटरी होनी चाहिए, या ये मेरे ख्याल से चार्ज करने के लिए यू एस बी वायर है इसकी। तो ये यू एस बी से चार्ज होता है। ये इस तरह का इसका आगे से मेरे ख्याल से प्लग आप देख पा रहे होंगे, और यू एस बी है ये। और ये एक्स्ट्रा एक बैटरी इसके साथ आई है इस तरह से। तो एक्स्ट्रा बैटरी का क्या जरूरत होती है या क्यों लोग ऑर्डर करते हैं? जो लोग बहुत ज्यादा इसको यूज करेंगे, जैसे मान लो बाहर है पूरा दिन, अगर इसकी बैटरी कम हो जाए तो अगर दूसरी बैटरी आप चार्ज करके रखेंगे तो बेसिकली आप इसको ज्यादा टाइम यूज कर सकते हैं। तो ये है इसमें से एक डिवाइस, ये साथ में मैंने एक बैटरी वाला जो खोला है और इसकी चार्जिंग वायर। तो ये तीन चीजें निकली हैं एक्स्ट्रा बैटरी वाले से। और मेरे ख्याल से जो नॉन एक्स्ट्रा बैटरी लाइफ वाला है, नॉन एक्स्ट्रा बैटरी वाले में आपको ये सिर्फ डिवाइस निकलेगी और उसके साथ में ये चार्जिंग वायर निकलेगी, इसके अंदर एक्स्ट्रा बैटरी नहीं होगी। और फिर से बता देती हूँ, जो बैटरी के साथ है एक सौ फोर यू एस डॉलर है। हांगकांग डॉलर मेरे ख्याल से फिफ्टीन थर्टीन डॉलर्स है हांगकांग डॉलर्स। और दूसरी जो है बिना बैटरी वाली उसके हैं U S D one sixty nine और हांगकांग डॉलर्स में है थर्टीन एटीन। और इसकी जो पूरी इंफॉर्मेशन है इस डिवाइस की वो मैं डालूंगी आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। अभी मैं क्या करूंगी, इसको ऑन करके देखती हूँ कि किस तरह से ऑन होता है। और अगर आपको कोई भी इसके बाद इसकी इंस्ट्रक्शन की ज़रूरत है, आपको लगता है कि मुझे एक सेपरेट वीडियो बनाना चाहिए कि कैसे यूज़ करते हैं, तो मैं इसके ऊपर इसके बाद वीडियो बनाऊंगी। अभी फ़िलहाल इतना ही। आज बस मैं आपके साथ ये डिवाइस शेयर करना चाहती थी कि ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। ये एक्चुअली मेरे बहुत सारे पायलट्स यूज़ कर रहे थे बहुत टाइम से और मुझे कहते थे कि तुम्हें ले लेना चाहिए, तो मैंने बहुत टाइम से इसको डिले किया क्योंकि थोड़ा सा प्राइसी था। हाँ, मैं समझती हूँ एक बार के लिए इन्वेस्टमेंट है, लेकिन जो लोग यूज़ कर रहे हैं इसको अराउंड साल दो साल से, जितने भी मेरे पायलट्स यूज़ कर रहे हैं, फॉरेन लैंड्स पे जाते हैं, ट्रैवलर्स जितने भी यूज़ कर रहे हैं, मुझे किसी एक ने भी इसका नेगेटिव रिव्यू नहीं दिया है। मुझे सबने बोला है कि बहुत अच्छी चीज़ है। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो आपको कैसा लगा है बताना मत भूलिएगा। बस मेरा मन था कि आप तक कोई ऐसी चीज़ का नाम पहुंचाऊं जो चीज़ अच्छी हो आपके लिए या मेरे लिए अच्छी है, तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप तक जरूर पहुंचनी चाहिए। तो चलिए दोस्तों, मैं Mamta sachdeva ले रही हूँ विदा और मुलाकात होगी बहुत ही जल्द। डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक करना मत भूलिएगा, उसमें मैं इस वीडियो से रिलेटेड जो भी लिंक्स हैं या इनकी वेबसाइट के जो लिंक्स हैं आपके लिए जरूर पोस्ट करूंगी। चलिए बाय बाय।